तो जी हाँ, exclusive big announcement of Salman Khan upcoming movie. तो जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि टाइगर थ्री के बाद आएगी वॉर टू और वॉर टू के बाद डेवलपमेंट होगी टाइगर वर्सेस पठान की, जिसकी फिल्मिंग चालू होगी 2024 जनवरी से। तो इसकी कंफर्मेशन आ गई है, टाइगर वर्सेस पठान मूवी की डेवलपमेंट होगी और उसको डायरेक्ट करेंगे सिद्धार्थ आनंद, जिन्होंने इसके पहले डायरेक्ट किए वाईआरएफ के लिए मूवी, वो है पठान, और उसके पहले वॉर। तो अभी हमने आपको बताया था टाइगर थ्री में भी देखने वाले हैं सलमान खान एंड शाहरुख खान। तो पठान मूवी में और स्पाई यूनिवर्स की बिगनिंग हुई थी, जो कि स्टार्ट की थी सलमान खान ने स्पाई यूनिवर्स। एक था टाइगर, फिर टाइगर जिंदा है, फिर पठान, एंड उसके बाद अब ये डेवलपमेंट होगी वॉर टू में। तो वॉर टू को जो डायरेक्ट करेंगे वो डायरेक्टर है अयान मुखर्जी, और वॉर टू में आपको ऋतिक रोशन वर्सेस जूनियर एनटीआर दिखने मिलने वाले हैं। और टाइगर थ्री जहां खत्म होगी उसके बाद से वो स्टोरी वॉर टू में कंटिन्यू होगी, एंड then war to के बाद टाइगर वर्सेस पठान मूवी का जो डेवलपमेंट है वो होने वाला है। तो जिस तरीके का ये ऑरा क्रिएट हुआ था और Salman Khan as a tiger जो कैरेक्टर है, और जैसे ही उन्होंने पठान में भी एंट्री मारी थी जो क्रेज बना था, एंड जब ये टाइगर वर्सेस पठान यानी Salman Khan versus Shahrukh Khan huge action film presentation style जिस तरीके का सिद्धार्थ आनंद का होता है, दोनों जन को जिस तरीके से प्रेजेंट करेंगे वो ऑन स्क्रीन पे, और वाईआरएफ की जो स्टाइलिश प्रोडक्शन हाउस रहती है, एक्शन डिजाइन रहता है, स्टंट डिजाइन रहता है, तो काफी बेहतरीन अंदाज में ये धमाका होने वाला है जो 2024 में शूटिंग चालू होगी। स्क्रिप्ट ऑलरेडी लॉक्ड है, स्क्रीन प्ले भी लॉक्ड है, आदित्य चोपड़ा खुद इन्वॉल्व है इसमें। अभी as of now Tiger three का फाइनल शेड्यूल, उसके लिए सलमान खान इज रेडी, और ये फाइनल शेड्यूल में सलमान खान, शाहरुख खान, इमरान हाशमी और बहुत सारे मूवी के स्टार कास्ट अवेलेबल रहेंगे। एंड then उसका टाइगर थ्री फाइनल रैप अप हो जाएगी। इसका पोस्ट प्रोडक्शन ऑलरेडी चल रहा है, जो वीएफएक्स का वर्क है वो ऑलरेडी इन प्रोग्रेस चल रहा है मूवी के लिए। और सलमान खान ने जो रिसेंट पिक्चर पोस्ट की थी उनका अंदाज दिखा था कि वो टाइगर थ्री के फाइनल शेड्यूल की जो फाइट सीन रहने वाले हैं उसके लिए कैसे रेडी हो रहे हैं। तो एक्साइटमेंट काफी ज्यादा है फैंस के बीच में टाइगर थ्री मूवी के लिए, और टाइगर थ्री के बाद वॉर टू है। सो लेट्स होप क्या ऋतिक रोशन जूनियर एनटीआर की कुछ ग्लिम्स या कुछ हमें टाइगर थ्री में देखने मिलेगी। But as of now focus is on Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan movie, जिसका ऑफिशियल ट्रेलर आने वाला है टेंथ अप्रैल को, ग्रैंड लॉन्च इवेंट होने वाला है, और कल हमें ऑफिशियल पोस्टर दिखने वाले हैं जिसपे ट्रेलर की रिलीज डेट ऑफिशियली कंफर्म हो जाएगी। तो आप कितने एक्साइटेड है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.